नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका Study Lovers Family में। और आज के इस वीडियो में हम आपके लिए लेके आए हैं माॅडल पेपर। Model paper जैसे कि मैंने कहा था कि बहुत जल्द आपके लिए एक माॅडल पेपर लेके आऊँगा। तो माॅडल पेपर जो है ukpsc Patwari forestguard के लिए यूज़फुल ये माॅडल पेपर होगा आपके लिए। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको यहाँ से मिलेंगे। पूरा practiceset की तरह लीजिएगा इसको। और इसमें हम टोटल जो है हंड्रेड क्वेश्चन, जैसे कि पे-, एग्जाम पेपर बनता है ukpsc का, सेम एज इट इज़ होगा। मैक्सिमम, मैक्सिमम मार्क्स जो है हंड्रेड मार्क्स का है और नेगेटिव मार्क्स ज़ीरो पॉइंट टू फाइव। ये यहाँ पर मेंशन इसलिए कर रहे हैं ताकि आप लोग, अ, क्वेश्चन को अटैम्प्ट करते चलें और फाइनल में कमेंट बॉक्स में अपना स्कोर लिखें कि कितना स्कोर आपका जो है आउट ऑफ हंड्रेड इस पेपर में आता है। तो और देखना आपको ये है कि आप तैयारी के किस लेवल पे पहुँच चुके हैं और आप कितने प्रिपेयर हैं आने वाले एग्जाम्स के लिए। तो शुरू करते हैं बिना कोई देरी किए, देखते हैं। पहला प्रश्न है हमारे पास, देखिए सबसे पहला प्रश्न है, उत्तराखंड विधानसभा में अनुसूचित जनजाति के लिए कितनी सीटें आरक्षित है? तो उत्तराखंड विधानसभा के लिए कितनी सीटें आरक्षित हैं ये हमें देखना है यहाँ पर। तो अनुसूचित जनजाति के लिए जो सीटें हैं वो केवल दो सीटें हैं। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न देखते हैं, श्री पूर्णागिरी मंदिर उत्तराखंड के किस जिले में स्थित है? श्री पूर्णागिरी मंदिर, तो पूर्णागिरी मंदिर जो है इनमें से अल्मोड़ा, चंपावत, नैनीताल या फिर टिहरी में। तो सही आंसर इसका है पूर्णागिरी मंदिर जो है वो आपका चंपावत में स्थित है। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उत्तराखंड की जनसंख्या, उत्तराखंड का जनसंख्या घनत्व कितना है? One fifty nine, one sixty five, one seventy या फिर वन एटी नाइन। तो सही आंसर हो जाएगा इसका वन एटी नाइन व्यक्ति जो है पर, पर वर्ग किलोमीटर। अगला प्रश्न देखते हैं, उत्तराखंड राज्य में राज्यसभा के लिए कितनी सीटें हैं? राज्यसभा के लिए कितनी सीटें हैं? तो इसमें जो सही आंसर है राज्यसभा के उत्तराखंड में तीन सीटें हैं। अगला प्रश्न, कुमाऊं रेजिमेंट का गठन कब किया गया? तो कुमाऊं रेजिमेंट का गठन जो है वो सही आंसर इस क्वेश्चन का जो है वो नाइनटीन फोर्टी फाइव है। और पहले जो ये हैदराबाद रेजिमेंट के नाम से जानी जाती थी, लेकिन नाइनटीन फोर्टी फाइव में इसका, अ, नाम जो है कुमाऊं रेजिमेंट के नाम से गठित किया गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पुष्पेश पंत को किस क्षेत्र में जाना जाता है? पुष्पेश, पुष्पेश पंत इनमें से क्या हैं? राजनेता है, वैज्ञानिक हैं, अंतर्राष्ट्रीय मामलों के विशेषज्ञ हैं या फिर गणितज्ञ हैं? तो सही उत्तर इस प्रश्न का जो है ऑप्शन नंबर सी है, पुष्पेश पंत अंतर्राष्ट्रीय मामलों के विशेषज्ञ हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, उत्तराखंड में सिंचाई अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? उत्तराखंड राज्य में सिंचाई अनुसंधान संस्थान बताना है। हरिद्वार, काशीपुर, देहरादून या रुड़की। सही आंसर है इनमें से रुड़की में सिंचाई अनुसंधान संस्थान स्थित है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्न में से किस तिथि को उत्तराखंड दिवस मनाया जाता है? तो उत्तराखंड दिवस सभी को पता है, नौ नवंबर दो हज़ार को उत्तराखंड राज्य का गठन हुआ, तो नौ नवंबर सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न, राष्ट्रीय दृष्टिबाधितार्थ संस्थान निम्न में से कहाँ स्थित है? राष्ट्रीय दृष्टिबाधितार्थ संस्थान हरिद्वार, देहरादून, नैनीताल या फिर ऋषिकेश। तो सही आंसर जो है वो है देहरादून। राष्ट्रीय दृष्टिबाधित जो संस्थान है वो देहरादून में है। अगला प्रश्न देखिए, निम्न में से कौन उत्तराखंड का जिला नहीं है? इन जिलों में से कौन उत्तराखंड का नहीं है? तो इनमें से जो है बिजनौर उत्तराखंड का जिला नहीं है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित के उत्तराखंड के निम्नलिखित किस जिले में सर्वाधिक नगर हैं? कौन सा जिला है जिसमें नगरों की संख्या सर्वाधिक है? हरिद्वार, बागेश्वर, देहरादून या फिर पौड़ी। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन नंबर ए, हरिद्वार में सर्वाधिक नगर हैं। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। पंचायती राज संशोधन अधिनियम 2008 के अंतर्गत पंचायतों में महिलाओं के आरक्षण की सीमा है, इनमें से कितनी है? Thirty percent, thirty three, forty या फिर fifty. Right answer is fifty percent जो है महिलाओं के लिए आरक्षण की सीमा रखी गई है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्न में से किसका संबंध वन संबंधी चिपको आंदोलन से है? तो सरल सा क्वेश्चन है, वन संबंधी चिपको आंदोलन से इनमें से गौरा देवी का संबंध है। जसपाल राणा खिलाड़ी हो गए, अजीत डोभाल जो है राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार हो गए। अगला प्रश्न है, किस ग्रंथ में उत्तराखंड के लिए देवभूमि शब्द आया है? ऐसा कौन सा ग्रंथ है इनमें से जिसमें देवभूमि शब्द आया? ऐतरेय ब्राह्मण है, ऋग्वेद, स्कंद पुराण या फिर महाभारत। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, ऋग्वेद में जो है देवभूमि शब्द आया है। अगला प्रश्न देखते हैं, पेशावर कांड का नायक किसे कहा जाता है? केसर सिंह रावत, वीरचंद्र सिंह गढ़वाली, हरक सिंह रावत या सही उत्तर इसमें से हो जाएगा वीरचंद्र सिंह गढ़वाली को पेशावर कांड का नायक कहा जाता है। अगला प्रश्न, आदिगुरु शंकराचार्य की समाधि स्थित है, इन जगहों में से किस जगह आदिगुरु शंकराचार्य की समाधि स्थित है? ऑप्शन देख सकते हैं, सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, केदारनाथ में आदिगुरु शंकराचार्य की समाधि स्थित है। अगला प्रश्न, विसोम नामक पर्वत पर क्या स्थित है? वशिष्ठ गुफा है, वशिष्ठ कुंड है या वशिष्ठ आश्रम? तो ये तीनों ही जो हैं विसोम नामक पर्वत पर ही स्थित हैं। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी। अगला प्रश्न, कार्तिकेयपुर राजवंश की राजभाषा थी, इनमें से कौन सी जो भाषा है वो कार्तिकेयपुर या कत्यूरी राजवंश की भाषा थी? तो इनमें से कत्यूरी या कार्तिकेयपुर राजवंश की भाषा जो है वो संस्कृत थी। अगला प्रश्न देखते हैं, राज्य के निम्न में से कौन सा खनिज उत्तराखंड में पाया जाता है? इन खनिजों में चूना पत्थर, जिप्सम या ग्रेफाइट, इनमें से उत्तराखंड में क्या पाया जाता है? तो उत्तराखंड में ये सभी पाए जाते हैं। अगला प्रश्न, चूना पत्थर निम्न में से किस चट्टान का उदाहरण है? अवसादी का है, आग्नेय का है, रूपांतरित का है या फिर ज्वालामुखी चट्टान का है? तो सही आंसर हो जाएगा चूना पत्थर एक अवसादी चट्टान का उदाहरण है। राज्य के लिए महा महाधिवक्ता की नियुक्ति की जाती है, इनमें से किसके द्वारा की जाती है? तो राज्य के लिए जो महाधिवक्ता की नियुक्ति करते हैं वो उस राज्य के राज्यपाल के द्वारा की जाती है। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी।
आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं, उत्तराखंड में कितने विकास खंड हैं? उत्तराखंड में विकास खंडों की संख्या हो गई 95। अगला प्रश्न, उत्तराखंड के किस जिले में सर्वाधिक गांव है? ऐसा कौन सा जिला है उत्तराखंड का जिसमें गांवों की संख्या सर्वाधिक है? ऑप्शन देख सकते हैं, हरिद्वार, अल्मोड़ा, देहरादून या पौड़ी। सही आंसर हो जाएगा पौड़ी गढ़वाल में सर्वाधिक गांव है। अगला प्रश्न, किस ताल को कंकाली ताल भी कहा जाता है? तो कंकाली ताल इनमें से किस ताल को कहा जाता है? इसका जो सही आंसर है वो है रूपकुंड को कंकाली ताल भी कहते हैं। अगला प्रश्न, पूर्वी धौली गंगा सहायक नदी है, इनमें से किसकी सहायक नदी पूर्वी धौली गंगा है? अलकनंदा, काली नदी, गोमती नदी या फिर शारदा नदी। तो पूर्वी धौली गंगा जो है वो काली नदी की सहायक नदी है। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। आप लोग काउंट करते चलिए और लास्ट में अपना स्कोर ज़रूर बताना अपने कमेंट बॉक्स में कि कितने मार्क्स आपके इस पेपर में आ रहे हैं। अगला प्रश्न देखिए, पिंडर नदी का उद्गम है, पिंडर नदी का उद्गम इनमें से किस जगह से है? बद्रीनाथ, ये सरल सा है, पिंडारी ग्लेशियर, पिंडर का पिंडारी ग्लेशियर से उद्गम। अगला प्रश्न, हस्तशिल्प सामग्री मोस्टा बनाया जाता है, मोस्टा किससे बनाया जाता है? बांस से, रिंगाल से, चीड़ की छाल से या पांगर की लकड़ी से? तो सही आंसर इसका है ऑप्शन नंबर बी, मोस्टा जो है रिंगाल से बनाया जाता है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा वर्ल्ड हेरिटेज साइट या विश्व धरोहर स्थान है? कौन सा इनमें से वर्ल्ड हेरिटेज साइट है? तो हमें पता है नंदा देवी बायोस्फीयर रिजर्व जो है वो विश्व धरोहर स्थान है इनमें से, बाकी के तीनों नहीं है। अगला प्रश्न, सूची सुमेलित कर सही उत्तर चुनिए। विंसर वन्यजीव विहार, मालन पशु विहार, अस्कोट वन्यजीव विहार, ये कहाँ कहाँ है एक तरह से? तो देख सकते हैं, कूट भी देख लेते हैं इसके। विंसर पशु विहार, मालन पशु विहार, अस्कोट वन्यजीव विहार, तीन ऑप्शन है हमारे पास। तो इसका जो आ, सही आंसर हो जाएगा बिनसर जो है बिनसर अल्मोड़ा में है, मालन पशु विहार जो है वो पौड़ी गढ़वाल में है और अस्कोट जो है वो पिथौरागढ़ में है, यानी दो ए दो तीन और एक। तो सही आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न देखते हैं, तिलाड़ी कांड का संबंध है, तिलाड़ी कांड किससे संबंधित है? तो तिलाड़ी कांड जो है वो वन अधिकारों से संबंधित है। अटेम्प्ट करते रहिए क्वेश्चन को। अगला प्रश्न है, पानी राखो आंदोलन के सूत्रधार कौन है इनमें से? तो पानी राखो आंदोलन के जो सूत्रधार हैं, पानी राखो आंदोलन के सूत्रधार सच्चिदानंद भारती। अगला प्रश्न, दक्षिण पूर्व एशिया का सबसे पहला राष्ट्रीय पार्क निम्नलिखित में से कौन सा है? तो दक्षिण पूर्व एशिया का जो हमारा कार्बेट नेशनल पार्क है वो केवल भारत का पहला नहीं है बल्कि दक्षिण पूर्व एशिया का पहला राष्ट्रीय पार्क है। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न, उत्तराखंड राज्य में आयुर्वेद चिकित्सा पद्धति को निवेश को बढ़ावा देने के लिए कौन सा निर्णय लिया गया है? उत्तराखंड राज्य में आयुर्वेद चिकित्सा प्रणाली को बढ़ावा देने के लिए, चिकित्सा प्रणाली और निवेश को बढ़ावा देने के लिए तो उत्तराखंड राज्य में आयुष ग्राम स्थापित करने का निर्णय लिया गया है। अगला प्रश्न है, करंट अफेयर्स से संबंधित है। हाल ही में उत्तराखंड राज्य में बृहद स्वच्छता अभियान पखवाड़ा कब मनाया गया? ऑप्शन देख सकते हैं, पाँच से पंद्रह सितंबर, सत्रह से चौबीस, आठ सितंबर से बारह। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, सत्रह सितंबर से चौबीस सितंबर। अगला प्रश्न है, हाल ही में उत्तराखंड में किन दो स्थानों पर सैनिक स्कूल खोलने का निर्णय लिया गया है? तो सैनिक स्कूल जो दो नए सैनिक स्कूल खोलने का निर्णय लिया गया है वो खुलेंगे देहरादून और रुद्रपुर में, रुद्रपुर उधम सिंह नगर में। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किस देश ने एशिया कप 2022 का खिताब अपने नाम किया? तो एशिया कप 2022 का खिताब जो है श्रीलंका ने अपना अपने नाम किया है। श्रीलंका विजेता रहा है एशिया कप का। अगला प्रश्न, हाल ही हाल ही में भारत ने संयुक्त सैन्य अभ्यास वज्र प्रहार का अभ्यास किस देश के साथ किया? तो वज्र प्रहार जो सैन्य अभ्यास होता है वो यूएसए के साथ होता है, यूएसए और इंडिया, यूएसए एंड इंडिया के बीच में होता है वज्र प्रहार। अगला प्रश्न, गढ़वाल रेजिमेंट का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो गढ़वाल रेजिमेंट का मुख्यालय जो है वो लैंसडाउन में है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में जगदीप धनखड़ भारत के कौन से नंबर के उपराष्ट्रपति चुने गए हैं? जगदीप धनखड़ का नंबर बताना है, कौन से नंबर के उपराष्ट्रपति ये हैं। सही आंसर इसमें है चौदहवें नंबर के उपराष्ट्रपति हैं जगदीप धनखड़। और एक क्वेश्चन आपके लिए, इससे पहले भारत के उपराष्ट्रपति कौन थे? कमेंट बॉक्स में उनका नाम भी लिखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत की पहली डिजिटल लोक अदालत कहाँ स्थापित की जाएगी? तो भारत की जो पहली डिजिटल लोक अदालत है वो राजस्थान में स्थापित की जाएगी। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किस गुण के आधार पर प्रकाश तरंग को ध्वनि तरंग से अलग किया जा सकता है? साइंस का क्वेश्चन आ गया। आ, किस गुण के आधार पर प्रकाश तरंग को ध्वनि तरंग से अलग किया जा सकता है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, ध्रुवण के गुण से जो है प्रकाश तरंग को ध्वनि तरंग से अलग किया जा सकता है। अगला प्रश्न, जब कोई पिंड स्वतंत्र रूप से पृथ्वी की ओर गिरता है तो उसकी कुल ऊर्जा, अगर कोई पिंड स्वतंत्र रूप से पृथ्वी की ओर गिरता है तो उसकी कुल ऊर्जा जो है क्या होता है, बढ़ती है, नियत रहती है, घटती है, पहले बढ़ती है और फिर घटती है। सही आंसर जो है इसका वह है ऑप्शन नंबर बी, नियत रहती है, मतलब एक समान ऊर्जा रहती है। अगला प्रश्न है, इटली का यात्री निकोलो कांटी विजयनगर की यात्रा पर किस शासक के शासनकाल में आया था? हरिहर प्रथम, देवराय द्वितीय या कृष्णदेवराय? सही आंसर इसका है देवराय प्रथम के शासनकाल में आया था निकोलो कांटी, इटली का यात्री। अगला प्रश्न, वह भौतिक घटना जिसके आधार पर एक सरल सूक्ष्मदर्शी पेरिस्कोप, पेरिस्कोप किस सिद्धांत पर कार्य करता है? कुल मिलाकर क्वेश्चन ये है। इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है प्रकाश का परावर्तन। अगला प्रश्न, वह कोशिकांग जिसका मुख्य कार्य कार्बोहाइड्रेट, लिपिड, प्रोटीन का संग्रहण एवं परिवहन करना होता है। कार्बोहाइड्रेट्स, लिपिड, प्रोटीन का संग्रहण भी और ट्रांसपोर्ट भी करना किसका कार्य होता है? तो इसमें से जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर बी, गोल्जी का है। अगला प्रश्न देखते हैं, विटामिन ई का रासायनिक नाम है। तो विटामिन ई का रासायनिक नाम जो है वो होता है टोकोफेरॉल। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न देखते हैं, संबंधित जीन की अभिव्यक्ति रोककर अवांछित लक्षणों से मुक्ति की प्रक्रिया कहलाती है। यानी संबंधित जीन की अभिव्यक्ति को रोकना है और अवांछित लक्षणों से मुक्ति पाने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं। किसी जीन की अभिव्यक्ति को रोक कर, यानी रोक रहे हैं तो इस प्रक्रिया को जो है जीन साइलेंसिंग कहा जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं, टोक्यो ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीतने वाले भारत के खिलाड़ी नीरज चोपड़ा का संबंध निम्न में से किस खेल से है? तो नीरज चोपड़ा सभी को पता है, नीरज चोपड़ा का संबंध जो है जेवलिन थ्रो या भाला फेंक से है। अगला प्रश्न, जीका वायरस का प्रमुख वाहक इनमें से कौन सा है? एनाफिलीज मच्छर है, एडीज मच्छर है, क्यूलेक्स या फिर बालू मक्खी। सही आंसर हो जाएगा एडीज मच्छर। अगला प्रश्न देखते हैं, दक्षिण एशियाई सहयोग संघ की स्थापना हुई थी। दक्षिण एशियाई सहयोग संघ यानी सार्क की स्थापना कब हुई थी? तो इसमें से जो सही आंसर हो जाएगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी 1985 में। नेक्स्ट, निम्नलिखित संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्य अंग जिसे दुनिया का पुलिसमैन की संज्ञा दी गई है। तो इसमें से जो सही आंसर है वो है संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद को दुनिया का पुलिसमैन की संज्ञा दी जाती है। अगला प्रश्न, हॉकी के मैदान की लंबाई व चौड़ाई कितनी होती है? हॉकी के मैदान की लंबाई व चौड़ाई 91.44 मीटर व 55 मीटर। अगला प्रश्न, बेरोजगारी का वह प्रकार जिसमें आवश्यक संख्या से अधिक श्रमिक काम पर लगे हुए हों वह कहलाता है। यानी आवश्यक संख्या से अधिक अगर आ, काम पर लगे हुए हैं तो वह बेरोजगारी जो है प्रच्छन्न बेरोजगारी कहलाती है। अगला प्रश्न, वह दर जिस दर पर भारतीय रिजर्व बैंक अनुसूचित वाणिज्यिक बैंकों को अल्पकालिक ऋण देकर अर्थव्यवस्था में तरलता बढ़ाता है कहलाती है। सी आर आर, बैंक दर, रेपो दर या फिर रिवर्स रेपो रेट। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है रेपो रेट, जिस दर पर भारतीय रिजर्व बैंक जो है अनुसूचित वाणिज्यिक बैंकों को बैंकों को देता है रेपो रेट पर और बैंकों से जो लेता है वो रिवर्स रेपो रेट कहलाता है। अगला प्रश्न है, किसी वस्तु का वह गुण जिसके कारण वस्तु बाह्य बल की अनुपस्थिति में नियत अवस्था में बनी रहती है वह गुण क्या कहलाता है? तो वह गुण जो है जड़त्व कहलाता है, जड़त्व का नियम। नेक्स्ट है, स्वेज नहर विश्व की सबसे बड़ी मानव निर्मित नहर है जो जोड़ती है। तो स्वेज नहर जो है वो भूमध्य सागर को लाल सागर से जोड़ती है। अगला प्रश्न, वह मरुस्थल जो बोत्सवाना, नामीबिया और दक्षिण अफ्रीका में विस्तृत है। तो बोत्सवाना इनमें से गिब्सन है, सिम्पसन, गोबी या फिर सही आंसर इनमें से है कालाहारी मरुस्थल जो है वो बोत्सवाना, नामीबिया और दक्षिण अफ्रीका इन क्षेत्रों में विस्तृत है। अगला प्रश्न, गंगा के मैदान की पुरानी कच्छारी मिट्टी क्या कहलाती है? गंगा के मैदान की पुरानी कच्छारी मिट्टी को जो बांगर कहते हैं। अगला प्रश्न, सर्वाधिक स्थायी पारिस्थितिक तंत्र इनमें से कौन है? वन का है, घास का है? तो सर्वाधिक स्थायी जो पारिस्थितिक तंत्र है वो सागरीय पारिस्थितिक तंत्र को माना जाता है। अगला प्रश्न, भारतीय संविधान की वह अनुसूची जिसमें दल बदल विरोधी कानून का प्रावधान है। दल बदल विरोधी कानून का प्रावधान प्रावधान विकल्प आप देख सकते हैं। सही आंसर है दसवीं अनुसूची में जो है दल बदल विरोधी कानूनों का प्रावधान किया गया है। अगला प्रश्न, हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत की वह प्रसिद्ध गायन शैली जिसमें गायन के नियम निश्चित व अटल होते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सही आंसर इसका जो है वो है ऑप्शन नंबर डी, यानी ध्रुपद। ध्रुपद गायन शैली एक ऐसी शैली है जिसमें गायन के नियम निश्चित और अटल होते हैं। अगला प्रश्न है, वह स्थान जहां भूकंपीय लहरों का अनुभव सबसे पहले किया जाता है उसे कहते हैं, तो उसे हम कहते हैं अधिकेंद्र, अधिकेंद्रीय का। अगला प्रश्न, दिल्ली सल्तनत में घोड़ा दागने व सैनिकों का हुलिया लिखने की प्रथा की शुरुआत की थी, इनमें से किसने की थी? एमबीटी, अलाउद्दीन खिलजी, बलबन या फिर कुतुबुद्दीन ऐबक। सही आंसर इसका है ऑप्शन नंबर बी, अलाउद्दीन खिलजी ने की थी। अगला प्रश्न देखते हैं, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में लखनऊ का नेतृत्व किसने किया था? तो लखनऊ में जो नेतृत्व किया था वो किया था बेगम हजरत महल ने। अगला प्रश्न, 1503 ईस्वी में पुर्तगालियों ने अपना पहला दुर्ग स्थापित किया, कहाँ किया था इनमें से? गोवा, सूरत, किन्नौर। सही आंसर है कोचीन में जो है पुर्तगालियों ने अपना पहला दुर्ग 1503 ईस्वी में स्थापित किया था। England's debts to India, England's debt to India नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई? तो इस पुस्तक के जो लेखक हैं वो हैं लाला लाजपत राय के द्वारा लिखी गई है इंडिया डेब्ट्स टू इंडिया। अगला प्रश्न देखते हैं, शिक्षा में सुधार हेतु ब्रिटिश सरकार ने सैडलर विश्वविद्यालय आयोग को कब नियुक्त किया? तो सैडलर विश्वविद्यालय आयोग जो है 1917 का आयोग है, सैडलर विश्वविद्यालय आयोग। अगला प्रश्न, रॉलेट एक्ट का भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने विरोध किया क्योंकि इसका लक्ष्य था, रॉलेट एक्ट को अंधा कानून भी बोलते थे, इसका लक्ष्य था वैयक्तिक स्वतंत्रता को सीमित कर देना, शक के आधार पर ही गिरफ्तार कर लेते थे। अगला प्रश्न है, भारत सेवक समाज की स्थापना किसने की थी? इनमें से भारत सेवक समाज की स्थापना करने वाले गोपाल कृष्ण गोखले सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, सुरक्षा प्रकोष्ठ की नीति निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? सुरक्षा प्रकोष्ठ की नीति का संबंध वारेन हेस्टिंग्स से है। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत में किसके शासनकाल में इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी का गठन हुआ? इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी जब भारत में गठित हुई तो उस समय यहाँ पर अकबर का शासन था। अगला प्रश्न है, बारहमासा की रचना किसने की थी? बारहमासा फेमस रचना है जो कि मलिक मोहम्मद जायसी की है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा बंदरगाह गुप्त काल में दक्षिण पूर्वी एशिया के साथ व्यापार के लिए उपयोग किया जाता था? इनमें से कौन सा बंदरगाह? सही आंसर है इसका ताम्रलिप्ति।
अगला प्रश्न देखते हैं, बुद्ध के जीवन की चार महत्वपूर्ण घटनाओं और उनसे संबंध चार स्थानों का नीचे उल्लेख दिया गया है, जो कि सूची एक दो में उल्लिखित हैं, सुमेलित करने हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पर जन्म, ज्ञान प्राप्ति, प्रथम प्रवचन और निधन। तो बुद्ध, बुद्ध के बारे में बात कर रहे हैं। देख सकते हैं बुद्ध का जन्म सभी को पता है लुम्बिनी में हुआ था और ज्ञान प्राप्ति जो है वो ज्ञान प्राप्ति बोधगया में हुई थी। प्रथम प्रवचन इनका सारनाथ में हुआ था और निधन हो गया कुशीनगर, यानी पहले का हो गया थ्री, थ्री से शुरू एक ही हो रहा है इसमें से, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न, निम्न में से किस हड़प्पाकालीन स्थल से टेराकोटा का हल प्राप्त हुआ? तो इनमें से कौन सा? वो था बनवाली। अगला प्रश्न देखते हैं, ऋग्वेद संहिता का नौवां मंडल पूर्णतः किसको समर्पित है? तो ऋग्वेद संहिता का नौवां मंडल जो है सोम, सोमदेव को या सोम और इस पेपर नामकृत देवता को। अगला प्रश्न, सोलह महाजनपदों की सूची कहाँ उपलब्ध है? तो बौद्ध ग्रंथ है अंगुत्तर निकाय में सोलह महाजनपदों की सूची मिलती है। अगला प्रश्न है, विजयनगर के राजा कृष्णदेव राय ने गोलकुंडा का युद्ध किस राजा के साथ लड़ा था? तो विजयनगर के राजा कृष्णदेव राय ने गोलकुंडा का युद्ध कुली कुतुब शाह के साथ लड़ा था। अगला प्रश्न देखते हैं, अंग्रेजों ने श्रीरंगपट्टनम की संधि किसके साथ की थी? तो श्रीरंगपट्टनम की संधि जो है ये टीपू सुल्तान के साथ हुई थी। अगला प्रश्न, रविंद्रनाथ टैगोर ने अपनी नाइटहुड उपाधि किस कारण त्याग दी थी? तो फेमस क्वेश्चन है, बार बार पूछा जाता है। सही आंसर है इसका जलियांवाला बाग हत्याकांड के कारण जो है रविंद्रनाथ टैगोर ने अपनी नाइटहुड की उपाधि जो ब्रिटिशर्स ने उन्हें दी थी वो त्याग दी। कम बोलने वाला व्यक्ति वाक्यांश के लिए उपयुक्त उपयुक्त शब्द होगा। एक शब्द में जवाब देना है इसका, हिंदी के कुछ क्वेश्चन होंगे इसमें। तो सही आंसर इसमें से हो जाएगा मितभाषी। कम बोलने वाला व्यक्ति मितभाषी कहलाता है। संकटों से भरे रास्ते को चुनने वाले के लिए एक शब्द क्या होगा? संकटों से भरे रास्ते को जो चुनते हैं उनके लिए एक शब्द होता है कंटकाकीर्ण। अगला प्रश्न देखते हैं, उत्तम का विलोम शब्द क्या है? उत्तम का विलोम शब्द इनमें से अधम होता है, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न, चौराहा में कौन सा समास है? तो चौराहा चार शब्द आ रहा है यानी संख्यावाचक है, सही आंसर हो जाएगा द्विगु समास। अगला प्रश्न देखते हैं, सिर हथे सिर हथेली पर रखना का अर्थ है। सिर हथेली पर रखना का अर्थ है मुहावरा है और इसका अर्थ बताना है। सिर हथेली पर रखना का अर्थ होता है मरने के लिए तैयार हो जाना। अगला प्रश्न है, जायसी किस धारा के कवि हैं? ये मलिक मोहम्मद जायसी की बात हो रही है, तो इनमें से जो है प्रेम ख्यानक काव्य धारा के कवि हैं जायसी, मलिक मोहम्मद जायसी। निम्नलिखित में से कौन छायावादी कवि हैं? तो इनमें से जो है देख सकते हैं सुमित्रा नंदन पंत जो हैं वो छायावादी कवि हैं। अगला प्रश्न है, खड़ी बोली का दूसरा नाम क्या है? मगही, हिंदुस्तानी, बघेली या कौरवी? सही आंसर है इसका कौरवी, मूल नाम खड़ी बोली का कौरवी ही है। अगला प्रश्न देखते हैं, उपसर्ग का प्रयोग होता है शब्द के आगे, पीछे या शब्द के बीच में। तो सही आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, शब्द के आगे उपसर्ग का प्रयोग होता है। साहित्य से संबंध रखने वाले को क्या कहते हैं? लेखक कहते हैं, नाटककार, कवि या फिर साहित्यिक कहेंगे, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न, राम पढ़ता है यह किस प्रकार का वाक्य है? तो राम पढ़ता है यह जो है सरल वाक्य है। अगला प्रश्न, अक्ल का दुश्मन का अर्थ है, अक्ल का दुश्मन बोलते हैं अकल का दुश्मन है तो वो महामूर्ख होता है। अगला प्रश्न, रस कितने प्रकार के होते हैं? तो मुख्य रूप से रसों की संख्या नौ बताई गई है। अगला प्रश्न, कणीश्वर किस प्रकार की संधि है? कर्णधन ईश्वर, कर्णधन ईश्वर, तो ईश्वर यानी अ ई ई बड़ी ई बन रही है तो दीर्घ संधि, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न, रामायण का सही संधि विच्छेद क्या होगा? तो रामायण का सही संधि विच्छेद जो इनमें से है वो है ऑप्शन नंबर सी, रामधन अयन, रामायण। अगला प्रश्न, नीचे दी गई जानकारी के आधार पर निम्न प्रश्न का उत्तर दीजिए। थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा, रीजनिंग के कुछ क्वेश्चन होंगे। आ, इन जानकारी के आधार पर अगर ए माइनस बी है तो ए जो है बी का पिता है, A plus B A B की पुत्री है, ए अगर डिवाइड हो रहा है बी से तो ए जो है बी का पुत्र है, और ए इंटू बी है तो ए बी का पत्नी है। अब हमें ये बताना है कि पी प्लस एस यानी पी प्लस एस अगर है तो इसमें क्या हो जाएगा, P plus S, A B की पुत्री है यानी पी जो है एस की पुत्री है, एस की पुत्री है पी, ठीक। अगला है माइनस टी यानी माइनस टी, अगर इसमें से माइनस टी करेंगे तो माइनस टी के लिए A minus B, A B का पिता है यानी एस जो है टी का पिता है। तो पी और टी का अब संबंध बताना है, पी और टी का संबंध जो है भाई बहन का संबंध है तो बहन हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर निम्नलिखित में से कौन आएगा? देख सकते हैं C D H I M N, तो इनमें सीक्वेंस का थोड़ा सा अंतर है, C D E F G, तीन तीन वर्ड्स गैप हैं, ई और एफ और जी। यहाँ भी देखेंगे आई जे के एल, तो अब एम एन ओ पी, अगला वर्ड जो है एन है ओ पी क्यू, तो अगला वर्ड क्या हो जाएगा आर, आर के सीक्वेंस में एस, तो सही आंसर इसका हो जाएगा option number D R S. अगला प्रश्न देखते हैं, एक घन के छह पृष्ठ अलग अलग रंगों के हैं, लाल पृष्ठ काले के विपरीत है, हरा पृष्ठ लाल और काले के बीच में है, नीला पृष्ठ सफ़ेद के आसन है तथा भूरा पृष्ठ नीले के आसन है, हरे पृष्ठ के आसन चार रंग हैं। तो आसन में चार रंग जो हैं, ये क्वेश्चन थोड़ा सा देख लीजिएगा। सही आंसर इसका जो है वो है ऑप्शन नंबर सी, लाल, काला, नीला और सफ़ेद। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर कौन सी संख्या आनी चाहिए?
तो इसका सीक्वेंस देख लीजिए, आ, ये कैसे किया गया है। देखो सेवन पहला वर्ड जो है seven into two fourteen, seven into two fourteen, इधर टू का मल्टीप्लाई है, इधर थ्री का, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन और नाइन फोर जा, तो सेवन इंटू टू दूसरे के लिए, इसके लिए इंटू थ्री कर रखा है, इसके लिए इंटू फोर कर रखा है। तो ऐसे ही यहाँ पर देखेंगे नाइन इंटू टू जो हो गया एटीन हो गया, और टू इंटू थ्री सिक्स हो गया, और सिक्स इंटू फोर जो है ट्वेंटी फोर हो गया। तो अब हमें देखना है कि एट यानी दो, दो गुना किसका होगा, तो दो गुना यानी फोर टू जा एट हो जाएगा। और इधर हमें देख रखा है फिफ्टीन, फिफ्टीन यानी थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई करना है थ्री से, यानी फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो फाइव थ्री जा फिफ्टीन, और, और थ्री का फोर से मल्टीप्लाई करेंगे किसको, थ्री, तो फोर थ्री जा ट्वेल्व, यानी फोर फोर फाइव थ्री। तो सही आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न देखते हैं और अंतिम प्रश्न है सौवां प्रश्न। आप लोग अटेम्प्ट, मुझे उम्मीद है कि आप लोग अटेम्प्ट करते हुए आए होंगे और अपना स्कोर इसके बाद कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखेंगे। निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सा शब्द कंप्यूटराइजेशन शब्द के अक्षरों का उपयोग करके नहीं बनाया जा सकता है? तो इनमें से कौन सा शब्द जो है कंप्यूटराइजेशन शब्द के उपयोग करके नहीं बनाया जा सकता है? ऑप्शन देख सकते हैं, रेप्यूटेशन, कंपटीशन, कंपैशन या फिर कंपास। तो सही आंसर जो इसका कंपास है। कंपास क्यों है आप देख सकते हैं, यहाँ डबल एस आ रहा है, यहाँ एक ही बार एस है, तो कंपास इनसे मिलकर नहीं बनाया जा सकता। ऑप्शन नंबर डी हमारा सही उत्तर हो जाएगा। तो ये हमने एक मॉडल पेपर डिस्कस किया जो कि पटवारी और forestguard की भर्ती के सिलेबस के अकॉर्डिंग है। तो आई होप आपको पसंद आया होगा और आप अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में टाइप करेंगे कि कितना स्कोर, ताकि आप लोग अपनी तैयारी को ऑब्जर्व कर सकें, और अगर कम स्कोर भी आ रहा है तो उस हिसाब से आप अपनी आगे की प्रिपरेशन जारी रखें। इसके अलावा हमने प्रीवियस ईयर एमसीक्यू की सीरीज़ स्टार्ट की थी और काफ़ी सब्जेक्ट पे हमने वीडियोस बना लिए थे। तो नेक्स्ट सेगमेंट जो हमारा रह गया है जिसमें एक भी वीडियो नहीं बना पाए हैं तो वो साइंस का होगा। साइंस में भी आ, मैं कोशिश करूँगा तीनों सब्जेक्ट फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी के जो कि पूछे जाते हैं कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में, तो वो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन जो भी ukpsc की भर्ती परीक्षाओं में पूछे गए हैं या फिर Uksssc की, तो वो सारे के लिए एक एक मास्टर वीडियो लेके आऊँगा। तो आशा करता हूँ आप लोगों को लेक्चर पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों तक ज़रूर पहुँचाएँ, और जिन भी दोस्तों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है कृपया सब्सक्राइब कर दें। Thanks a lot for listening. मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद।